असलाम अलेकूम आप देख रहे हैं प्रतेसी वाइब और मैं हूँ आपका दोस हाशीम उमर केंडा टूरिस्ट वीजा का आज है सेशन नमबर फिफ्टी सिक्स तो लेट स्टार्ट क्वेस्टेंज और आंसर्स पहला क्वेस्टन है फोर स्टार वी लाग्स का असलाम अलेकूम हाशीम भाई वालेकूम असलाम मेरे चार बच्चे हैं किड्स एजीज आर बारां दास नो साथ मैं और मेरी वाइफ बच्चों के बगैर विजट विज़ा अपलाई करें तो कितने चांसीज हैं परफाइल सैक्षिन तो आपका क्लिए है अब आप मिया और बीवी पच्चों के बगयर कैनिडा ट्रैवल करना चाहते हैं तो विज़ अफीसर ये देखेगा कि क्या आपने पहले कभी बच्चों के बगयार ट्रेवल की है क्योंकि हमारे कल्चर का वीजा आफीसर को पता होता है अब अगर आपने ट्रेवल पहले कभी नहीं किया तो सबसे इंपोर्टन चीज आएगी आपका पर्पस आफ ट्रेवल पर्पस आफ ट्रेवल आपका सॉलिड होगा तो वीजा के चांसी बढ़ ज ऐसा है कि ये मिया बीवी बच्चों के बगार क्यों ट्रेवल करना चाहरे है तो वो पर्पस जो है ना वो डिसाइड करेगा क्या आपका वीजा लगना है या नहीं लगना है अजीज अजीज बिस्वास का क्वेस्टन है एक बार विजट वीजा अप्रूड हो जाए तो कि जितनी बार आना जाना कर सकते हैं उसी वीजा में प्लीज रिपलाए आप जितनी मर्जी दफ़ा आ जा सकते हैं लेकिन छे महीने से पहले पहले आपने एक्जिट करना है अभी एक मैंने लास्ट टाइम सक्सेस स्टोरी शेर की थी उस बाई ने एक्स्टेंशन भी डाल दी ती यानि कि एगर आपके 6 महीने पूरे होने वाले हों तो अगर आपके मजबूरी है कि यहां पर आपने ठहरना है तो 15-20 दिन पहले आप आनलाइन खुद ही अपलाई करें किसी एजन्टिया यहां किसी कंसेल्टन के पास ना जाएं खुद ही आनलाइन अपलाई करें और वज़ा बताएं कि आप क्यों मजीद ठैरना चाह रहे हैं तो कुछ लोगों को दो महीने, तीन महीने की extension भी मिली है, अभी जो last success story मैंने शेयर की थी भाई को छे महीने की extension यहां पे मिल गई थी। लूवल आता है, तो दो साल आपके पास होते हैं, आप जितनी दफ़ा मर्जी exam दे, यहां पे मैंने देखा है, लोग 6 दफ़ा भी exam दी है, 7 दफ़ा भी exam दी है, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है, कि अभी last time एक लड़का इदर रहा था, उसका exam फेल हो गया था, तो उसने उनको mail की, वो अभी उनके साथ online session ले रहा है, online classes ले रहा है, बिल्कुल free वो पढ़ रहा है, तो यहां पे वो आपको ऐसे treat करते हैं, जैसे आप उनके बच्चे हैं, आपको वो कोशिश करते हैं, कि आप पास हो जाए, आपको free material देते हैं, free online classes भी आपको देते हैं, और कुछ लोग आते हैं, वो exam नहीं भी देते हैं, उसमें कोई मुश्कल नहीं है, अमार आलम का question है, sir मेरे पास electrical diploma है, vocational center का, और 4 साल का experience भी है, लेकिन कैसे apply करूं, देखें यह जो आपके पास electrical diploma है, vocational center का, मेरा ख्याल है, यह एक साल का certificate होता है, diploma नहीं होता, अगर मैं गल आपके पास 4 साल का experience है, निकिन आपने यह नहीं बताया कि कौन से electrician का 4 साल का experience है, building, यानि कि इदर building electrician, जिसको यहां पे construction वाला electrician बोलते हैं, यहां आप industrial electrician है, यहां आप home appliances वाले electrician है, कौन से electrician है, anyways, जो से भी आप electrician है, 8 से 9,000 गंटे का experience होना चाहिए, और वो मेरा ख्याल है, चार साल के experience में वो cover हो रहा है, तो आप red seal exam के लिए apply कर सकते हैं, सारा process online पड़ा हुआ है, पहले जाके यह skilled trades BC वाली website है, इदर जाके search करें, आपको वहां पे सारा material मिल जाएगा, इमरान हाशमी का question है, असलाम अलेकुम रोवालेकुम असलाम, how to prepare for exam, is it tough or easy exam, kindly advise me, how to get a book for preparation of exam, जी exam की तियारी कैसे करनी है, यह side पे video आप चाल रही है, आप Google पे जाके लिखें, skilled trades BC Canada, उनकी official website उसको open करें, फिर आगे अपना profession देएगा, लेक्टरिशन हैं, प्लंबर हैं, पाइफीटर हैं, वेल्डर हैं, जो उनसा भी profession है, और यह भी वीडियो में देखें, वो जब आप अपने, for example, लेक्टरिशन पे क्लिक करते हैं, तो उसकी सारी detail उपन हो जाएगी, वहां पे PDF पढ़ी हैं, तकरीबन 180-190 pages की, वो समझे क किताब ही पढ़ी है, जो आप बोल रहे हैं, कि कौन सी किताब, बल इनकी वेब साइट पर ही सब कुछ पढ़ा हुआ है, तो वहां से भी आप त्यारी कार सकते हैं, आप पूछ रहे हैं, कि एक्जैम असान होता है, या मुशकल होता है, मैंने बहुत सारे लड़के इथर द के को को टीचर मिला है, या मिलिया वो फीमेल है, तो इसलिए मेरे मुझे निकल गया है, यार टीचर आपको मिल जाएगी, सब आप उटो का क्वेशन है, प्लीज वन मोर क्वेशन, I am thinking to leave my current job, will it affect my tourist visa, I applied from UK to Canada, I have been working since 2018 in UK, but now thinking to take some break, may take some benefits, will they assess my that time financial circumstances are current, when will process it, जब आप अपना visa का process शुरू करेंगे, यानि कि आप अपनी file submit करते हैं, तो आपके जो पिछले चार से पांच महीने जो आपके financial circumstances, यानि कि जो आपके current circumstances होंगे, वो उनको assess करेंगे, क्यूंकि बहुत दफ़ा मैंने देखा है, लोगों की job चली जाती है, औ जाप के बाद उनको वो पिछली pending salaries उनके account में आती है, तो वो लोग समझ रहे होते हैं कि शायद हमारी अभी जो ना financial, जो funds वाला section हो बहुत strong हो गया, तो वो फिर लेकिन visa officer ये देख लेता है, कि इसके account में suddenly इतने सारे पैसे हैं, लगता है इसकी job चलीगी, क्यूंकि उनक statement चेक करने वाला उनका department date separate, तो अगर आपके account में पैसे कम भी हैं, लेकि regular salaries आ रही हैं, तो इसका मतलब ये है, कि आपके जो जो वो rejection में लिखते हैं ना, कि limited employment possibilities की वज़ा से जो rejection करते हैं, वो नहीं आएगी आपको, आपने ये नहीं सोचना कि मैं मुझे account में भी, मैं जा natural bank statement चाल रही है, तो फिर visa के chances ज्यादा होते हैं, तो current circumstances वो आपके देखेंगे, फाहद अरसलान का question है, UAE दुबई से truckers की America में as a trucker जाब हो जाती है, किसी की ऐसे जाब हुई है, बस ये बता दे, please, कोई एक या दो लोग ऐसे आएं हो, UAE से America as a trucker, भाई जन मुझे America का तो नहीं पता, लेकिन Canada का मुझे पता है, कि यहां से बहुत सारी companies, Gulf region से, यानि साथी यरब, दुबई, कुवेट, मसकत, उमान, कतर, इदर से direct वहां से hiring करती हैं, उन truckers को जिनका वहां पे Gulf region में दो साल से ज्यादा का experience होता है, लेकिन उदर आपने आपकी job searching skills, आप खु हो सारे यहां पे लूटने के लिए लोग बैठे हों हैं, जो आपको बोलेंगे कि जी हम वहां से आपको इदर ले आएंगे, 40,000, 45,000, 50,000 डालर्स आपसे डिमांड करेंगे, वह नहीं आपने करना, आप खुद सर्च करें, इसलिए मैं हर वीडियो में करता हूँ, job searching skills, वह बेहतर करें, तो फिर आप फ्री में इदर वहां से यहां आ सकते हैं, यह थे आज के question, मजीद किसी के जहन में को question है, दिल में भी है, दमाग में भी है, तो वो नीचे कॉमेंट में जरूर करें, मैं कोशिश करूँगा कि आने वाली वीडियो में उसका answer दूं, वीडियो प झाल झाल